स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में Mr. Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो Lloyd steel industries limited. Lloyd steel में आज के दिन आपको लगभग 6% की बिग फॉल स्टॉक में दिखाई दे रही है। इस गिरावट के पीछे आखिरकार रीजन क्या है और क्या यहाँ से हमें जो ना स्टॉक को उठाना चाहिए या फिर नहीं। इस शेयर को लेकर देखो, मैंने आपको पहले ही बोला भी स्टॉक के अंदर ऊपर के लेवल से गिरावट हो सकती है, तो आप लोगों को ऐसा लेकर चलना चाहिए। जितना प्रॉफिट हुआ है ना भाई वो भी आपके हाथ से चला जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका सवाल था कि कहीं स्टॉक के अंदर ऑपरेटर गेम तो नहीं चल रहा है। जी हाँ, ऑपरेटर गेम चल रहा है, मैं आपको वो भी क्लियर दिखाऊंगा, क्योंकि स्टॉक के अंदर बहुत ज़्यादा हैवी क्वान्टिटी में बल्क डिले हो रही है जो कि हिडन में देखने को मिल रही है। जी हाँ, हिडन बल्क डिले तो ऑपरेटर्स के द्वारा की जा रही है। यहाँ पर आप देखोगे शो नहीं हो रही है, बीएसई के साइड पर आप देखोगे, एनएसई के साइड पर देखोगे शो नहीं हो रही, कभी कभार देखने को मिलती है। और 16 जनवरी को हुई थी, 16 जनवरी को जब हुई तो उस टाइम, उस टाइम से आप देखोगे स्टॉक को जो ना अभी एएसएम में एक्टिव कर दिया गया है 16 जनवरी को ही, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी चाहिए कि स्टॉक के अंदर आखिरकार चल क्या रहा है, ये मूवमेंट हमें कहाँ तक देखने को मिला। जैसा कि पीछे भी आपको देखने को मिला, स्टॉक ने जो ना अट्ठाईस रुपये के आसपास के लेवल टच किए थे प्रीवियस ईयर के, अगर मैं बात करूँ तो शुरुआती दिनों में, तो वहाँ पर जो ये लेवल टच किए थे, उसके बाद आप देखोगे क्वार्टर रिजल्ट है, क्वार्टर रिजल्ट्स के डेट आने के बाद ही आप देखोगे भाई स्टॉक जो है हमें डंप होते नजर आया था। तो सेम रीजन यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है, क्वार्टर थ्री की डेट आ चुकी है, ठीक है। क्वार्टर थ्री की डेट आते ही आप देखोगे स्टॉक के अंदर डंप देखने को मिला और आज के दिन आप देखोगे स्टॉक जो हाई गया 25 के आसपास, ठीक है, पच्चीस रुपये तीस पैसे का इसने बाउंड वीक हाई बनाया, उसके बाद स्टॉक में ये डंप देखने को मिला है। तो ये जो करेक्शन है इसके पीछे का रीजन क्या है, प्रॉफिट बुकिंग। और प्रॉफिट बुक कौन कर रहा है चलिए आपको दिखाते हैं। हैवी क्वान्टिटी में जो माल है वो निकाला जा रहा है। आज के दिन जो वॉल्यूम लगी एनएसई और बीएसई दोनों के अंदर आप देखोगे लगभग 3 करोड़ 30 लाख के आसपास वॉल्यूम लगते नजर आई है, जो कि काफ़ी हाई है। तो चलिए भाई देखते हैं आखिरकार क्यों स्टॉक जो है टूटा है। 2 फरवरी को होगा एक और बड़ा धमाका जो कि है क्वार्टर क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को लेकर। तो पहले भी आपने देखा होगा क्वार्टर के नंबर्स इसके आते नजर आए हैं, प्रीवियस क्वार्टर में कैसे आई हैं, ठीक है। आपने देखा होगा स्टैंड लोन रिजल्ट्स इसका आप देखोगे तो रिवेन्यू में आपको जो है सडनली फॉल देखने को मिला, रिवेन्यू में फॉल आया। अगर प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट में भी हमें जो है डिक्रीजिंग देखने को मिली, लेकिन उसके बावजूद भी आप देखोगे कंपनी ने जो ना आपको 10 पैसे का शायद डिविडेंड भी दिया है। तो कंपनी आपको डिविडेंड देते हुए नजर आ रही है, अब की बार भी इंटरिम डिविडेंड कंपनी देते हुए नजर आ सकती है अगर अच्छा प्रॉफिट होता है तो। तो चलिए भाई अब हम देखते हैं इसके कल के लेवल्स क्या रहेंगे। स्टॉक ने एक साल में आप देखोगे सिर्फ 9% रिटर्न निकाल के दिए हैं, लेकिन एक महीने में 72% के, 3 मंथ में 59% के और 6 मंथ में 65% के काफ़ी शानदार रिटर्न निकाल कर दिए। तो चलिए आपको पहले दिखा देते हैं आखिरकार स्टॉक के पीछे जो गिरावट हुई आज उसके पीछे का रीजन क्या है और कितनी गिरावट हमें जो है स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकती है।
तो यहाँ पर आप देखोगे Lloyd Steel में जो आज के दिन इंट्राडे में जो लार्ज डीले हुई है, जहाँ पर जो ऑपरेटर्स ने अपना माल है वो निकाला भी है और नीचे के लेवल पर आप देखोगे हमें फिर से इसके अंदर बाइंग भी देखने को मिली है। जी हाँ, फिर से बाइंग। यहाँ पर आप देखोगे भाई 24 तारीख आज के दिन आपको जो है बड़ी बड़ी डीलें देखने को मिली है। बहुत ज़्यादा हैवी क्वांटिटी में जो माल है वो बाय सेल होते हुए नजर आया है। आज के दिन ये लगभग आप देखोगे कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में जो माल है ये बाय सेल हुआ है। सुबह सुबह आप देखोगे ऊपरी लेवल से आपको जो माल है वो निकलते हुए नजर आया, लेकिन नीचे के लेवल पर आप देखोगे जितनी भी बल्क डील हुई है बाईस की रेंज में, ठीक है, वहां पर स्टॉक को जो अभी उठाया गया है। ऊपरी लेवल से फिर आप देखोगे स्टॉक को सेल भी किया गया है। तो ये नीचे के लेवल से स्टॉक को उठा रहे हैं, ऊपर के लेवल से सेल कर रहे हैं। चौबीस रुपये तेईस पचानवे पैसे के भाव पर, तेईस रुपये पचानवे पैसे के भाव पर आप देखोगे ग्यारह बजकर चालीस मिनट के आसपास तो आपको जो ये बल्क डिले देखने को मिल रही है लगभग ग्यारह चालीस के बाद कोई डिले देखने को नहीं मिली है। इसका मतलब ग्यारह बजे से ग्यारह चालीस के पहले पहले जो डिले हुई है वहाँ पर जो माल है वो बेचा गया है और ख़रीदा गया है। नीचे के लेवल पर जब ओपन हुआ वहाँ से माल खरीदा और ऊपर के लेवल से फिर सेल कर दिया। तो ये बल्क डिले हमें देखने को मिले जो कि आप देखोगे पाँच पाँच लाख, तीन लाख, दो लाख, ढाई लाख के आसपास, साढ़े तीन लाख, दो लाख उनतालीस हज़ार, पाँच लाख सत्तावन हज़ार, ऐसे करके जो माल है वो उठाया और जो ना भी बेचा गया। तो ये सारी रीजंस रहे हैं जो स्टॉक में आज करेक्शन देखने को मिला। तो चलिए इसके लेवल्स भी देख लेते हैं कैसे लेवल रहेंगे। उससे पहले डिलीवरी पोजीशन देखना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है जो कि बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है स्टॉक को। तो यहाँ पर आप देखोगे भाई आज के दिन जो वॉल्यूम लगते नजर आई है वो तो आपने देख लिया है। एनएससी के अंदर आप देखोगे ढाई करोड़ के आसपास वॉल्यूम लगी, जो टोटल वॉल्यूम लगी है एनएससी और बीएसई में वो तीन करोड़ तीस लाख के आसपास। यहाँ पर आप देखोगे डिलीवरी पोजीशन लगभग आपको चौंतीस परसेंट के आसपास डिलीवरी उठती हुई नजर आई है, जो कि हमें प्रीवियस सेशन से कम उठती नजर आई है। वहीं आप देखोगे डिलीवरेबल क्वांटिटी 85 लाख के आसपास और जो ट्रेडेड क्वांटिटी है दो करोड़ पचास लाख के आसपास। तो डिलीवरी काफ़ी ज़्यादा कम उठी है। उसके साथ साथ एक बड़ा बाइंग ऑर्डर देखने को मिल रहा है जो कि उनचास हज़ार के आसपास का है। तो चलिए भाई अच्छा बाइंग ऑर्डर लगा हुआ है, इन सबको देखते हुए स्टॉक में यहाँ से एक रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है, लेकिन कैसी होएगी वो देखते हैं चार्ट के ऊपर। अगर चार्ट की बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे भाई सुबह स्टॉक के अंदर एक अच्छी हमें जो ना तेजी बनते नजर आए, स्टॉक ऊपर में कहाँ पर ओपनिंग लिया ये भी आपने देखा होगा। उसके बाद आप देखोगे स्टॉक के अंदर हमें जो ना ऊपरी लेवल से फिर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। यहाँ पर आप देखोगे सेलर घुसे और स्टॉक को नॉन स्टॉप डंप किया और नीचे में आप देखोगे लगभग लेकर आए थे इक्कीस रुपये के, इक्कीस रुपये पिचासी पैसे के भाव के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक को जो ना अभी फिर से पंप कर दिया। तो यहाँ पर जो ये विक देखने को मिल रही है ऊपरी ऊपर के रेंज से, यहाँ पर पता चलता है कि सेलर घुसी और यहाँ पर जो नीचे की तरफ ये विक बनी है इसका मतलब है बायर्स फिर से नीचे के लेवल से घुसे हैं। तो ये रहा है भाई आज के दिन का जो सारा का सारा डाटा, ये दो कैंडल्स में आपको जो ना अभी देखने को मिल रहा है। तो ये पहली जो दो कैंडल्स बनी है दो घंटे के, तो इनके अंदर आपको जो ना अभी सेलर्स भी घुसते नजर आए हैं। पहले तो सेलर्स घुसे हैं ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला क्योंकि स्टॉक नॉन स्टॉप चल रहा है काफ़ी टाइम से, ठीक है। और नीचे से जब स्टॉक को पंप किया तो वहाँ से वायर घुसे हैं, लेकिन उसके बाद आप देखो स्टॉक न्यूट्रल रहा है।
बाय सेलिंग होती हुई नजर आई है स्टॉक के अंदर, वो मैंने आपको दिखा दिया बल्क डील के जरिए। तो यहाँ पर आप देखोगे अभी लास्ट में जाकर आपको जो ना फिर से जो ना अभी बायर घुसते हुए नजर आए हैं, ठीक है। नीचे के लेवल से आप देखोगे स्टॉक को फिर से उठाया है और स्टॉक की जो क्लोजिंग देखने को मिल रही है वो लगभग आप देखोगे बाईस पचपन के आसपास देखने को मिली है। नीचे में सपोर्ट की बात करें तो आपको देखने को मिल रहा है स्ट्रांगली सपोर्ट है बीस रुपये पिचासी पैसे का। अगर ब्रेक हो जाता है तो फिर उसके बाद आप देखोगे स्टॉक में बिग फॉल भी आ सकता है, जो नीचे की तरफ आपको अठारह पिचानवे के आसपास लेकर जा सकता है। तो ये इसके लेवल्स रहेंगे, दोनों लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं। ऊपर में रेजिस्टेंस की बात करें तो इसका हमारा जो कल का रेजिस्टेंस रहेगा इस लेवल पर आप देखोगे चौबीस रुपये पचपन पैसे का रेजिस्टेंस है। अगर ब्रेक होता है तो फिर स्टॉक जो है आपको एक अच्छे लेवल की तरफ घूमते हुए नजर आएगा, क्योंकि भाई जब जब पुल बैक स्टॉक के अंदर हुआ उसके अगले दिन हम जो है स्टॉक के अंदर अगर पुल बैक के बाद रिकवरी बनती है तो स्टॉक आपको जो है अच्छी रिकवरी दिखाता है, एक अच्छे लेवल पर जो स्टॉक है वो जाते हुए नजर आता है। तो वहाँ से आपको जो शेयर है ये एक अच्छे लेवल की तरफ जाते हुए नजर आ सकता है, जैसा कि आपको यहाँ पर ये देखने को मिला, इसी प्रकार यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन ये पुल बैक कहाँ तक नीचे में जाएगा या फिर ऊपर में जाएगा वो हमें पता चलेगा कल के दिन। आई होप आपके सारे डाउट क्लियर होंगे। स्टॉक को लेकर फिर भी कुछ भी पूछना हो कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.